ग्यानवापी मस्जद से जुड़ा हुआ बड़ा अपडेट आपको बता दे ग्यानवापी मस्जद विवाद से जुड़ी मुस्निम पक्ष की याचिका पर इलहाबाद हाई कोर्ट में आज भी सुनवाई चाही रहेगी सर्वे के आदेश के खिलाफ मस्जद की इंतजामिया कमिटी के ओर से याचिका दाखिल की गई है चीफ जस्टिस प्रितिंकर दिवाकर की सिंगल बेंच आगे की सुनवाई करेगी चीफ जस्टिस की सिंगल बेंच सुप्रीम कोट के निरदेश पर अर्जिंसी के अधार पर इस मामले की सुनवाई कर रही है कि आदेश सुप्रीम कोट ने परसो ही दे दिये थे इस मामले में मंगलवार को तकरीबर 50 मिनट तक सुनवाई हुई जिसमें हिंदू और मुसलिम पक्ष के तरफ से अपनी अपनी दलीली रखी गई हिंदू और मुसलिम पक्ष में मेरिक पर बहस करते हुए उन्होंने अपनी दलीले पेश की थी आद सुबह आगे के बहस जारी हो रही है आपको बता दे मुसलिम पक्ष जहां तमाम दलीले देकर जिला जच की सरवे के आदेश को निरस्ट के जाने की अपील कर रहा है वहीं हिंदू पक्ष मस्ज़द कमीटी की याचिका को खारिच के जाने की सफारिश कर रहा है आपको बता दे सरवे के आदेश के खिलाफ मस्ज़द के इंतज़ामिया कमीटी के ओर से याचिका दाखिल की गई है चीफ जस्टिस प्रितिंकर दिवाकर की सिंगल बेंच वागे की सुनवाई करें चीफ जस्टिस की सिंगल वेंच सुप्रीम कोट के निर्देश पर मामले में सुनवाई कर रही है इस मामले में मंगलवार को तकरीबन 50 मिनट तक सुनवाई हुई जिसमें हिंदू और मुस्लिम पक्ष में मेरिट पर बहस करते हुए अपनी अपनी दलीले पेश की थी आज सुभा आगे की बहस चारी है मुस्लिम पक्ष जहां तमाम दलीले देका है जिला जजज के सर्वे के आदेश को निरस्त किये जाने के अपील कर रहा है वह हिंदू पक्ष मस्जुत कमीठी की याचिगा को खारीच के जाने के सिपारिश कर रहा है